नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका UPSC Unstoppables में। मैं हूं आपके साथ सुमित और दोस्तों हम यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ को डिस्कस करने जा रहे हैं क्योंकि ये जुड़ी हुई है इंडिया के नेबरहुड से। हाँ जी, इंडिया के नेबरहुड में कॉन्फ्लिक्ट जब भी चलता है तो वो इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, हमारे इंटरनल सिक्योरिटी के लिए, हमारे बॉर्डर्स के लिए और साथ ही में हमारे ट्रेड रिलेशंस और बायलैटरल रिलेशंस के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम अपने नेबरहुड में क्या चल रहा है उस पर एक पैनी नज़र बनाए रखें। तो इसी बीच में यहाँ पर एक न्यूज़ निकलकर सामने आई है कि Afghanistan और Iran के बीच में कुछ यहाँ पर क्लैशेस हुए हैं, यहाँ पर एक दूसरे के ऊपर गोलाबारी हुई है, एक दूसरे के इन्होंने सैनिकों को, फौजियों को घायल करा है, ठीक है। और आप जैसा कि जानते हैं पाकिस्तान, जैसा आप जानते हैं Afghanistan जो है वहाँ पर Taliban का शासन है, तो वहाँ पर इस समय Taliban के जो लड़ाके हैं उनका कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है किससे, Iran से, ठीक है। और ये किस वजह से हो रहा है, क्या यहाँ पे कारण है, सब कुछ जानेंगे इस पूरी वीडियो में, तो एंड तक वीडियो को देखेंगे। और उससे पहले हम देखते हैं यहाँ पर ये किस पेपर से जुड़ता है। अगर हम बात करें UPSC के एग्जाम, जो पेपर जीएस पेपर टू है जिसके अंदर हम पढ़ते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस, तो इंटरनेशनल रिलेशन के अंदर ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है जीएस पेपर टू के अंदर, जिसमें बाकी टॉपिक्स भी आप देख सकते हैं, ये सब आते हैं। अब बात यह है कि ये मैटर आखिर कैसे बढ़ा, क्या यहां पर आपको देखने को मिलता है। तो यहां पर गन फायर, दोनों ही पार्टीज के बीच में एक दूसरे के ऊपर गोलीबारी हुई है और मेन जो कारण है वो है वाटर डिस्प्यूट। जी हाँ, यानी कि पानी का जो बंटवारा है उसको लेकर यहां पर मेन जो है कॉन्फ्लिक्ट वो चल रहा है। कौन सी नदी यहां पर इन्वॉल्व है जानते हैं, ठीक है। तो जो मेन कारण है वो है Helmand River जो है, इसके पानी के बंटवारे को लेकर Iran और Afghanistan में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। और ये कोई नया कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ये काफी पुराना कॉन्फ्लिक्ट है, पहले से ही ये कॉन्फ्लिक्ट चलता आ रहा है। कई सदियों से, कई सेंचुरी से इस मुद्दे को लेकर दोनों ही कंट्रीज आपस में तनाव की स्थिति में रहती हैं, ठीक है। अब यहां पर बात करें जो Helmand River है, आखिर ये नदी क्या है, तो Helmand नदी की अगर बात करें तो ये Afghanistan की सबसे लंबी नदी है, ठीक है। Afghanistan की सबसे लंबी नदी है Helmand River. साथ ही में ये Kabul से ओरिजिन इसका होता है, ठीक है, Kabul, Afghanistan के Kabul में इसका ओरिजिन होता है। उसके बाद ये चलती है साउथ वेस्ट डायरेक्शन में, यानी कि इस डायरेक्शन में ये चलती है क्योंकि यहां पर ही Iran पड़ता है। और फिर ये नदी Iran की बॉर्डर को क्रॉस करती है, Iran की बॉर्डर को क्रॉस करके Iran के अंदर एक लेक है, लेक हामुन, इसमें जाकर मिल जाती है। तो इस मैप पर आप देख सकते हैं कि इस मैप में अगर आप देखेंगे तो Kabul यहां पर आपको Afghanistan में दिखेगा, यहां से ये नदी चलती हुई आती है और फिर यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये रहा Iran और Afghanistan का बॉर्डर, ये नदी क्रॉस करती है और यहां पर है हामुन लेक, ठीक है। हामुन लेक में जाकर ये नदी मिलती है, यानी कि बिल्कुल बॉर्डर पर ही लेक मिलेगी और नदी जो है ये एक क्रॉस बॉर्डर रिवर है, ठीक है।
यानी कि नदी जो है बॉर्डर को क्रॉस करके जाती है। इस मैप में आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। Afghanistan में यहाँ कहीं Kabul से चलती हुई आती है नदी और यहीं पर आपको देखने को मिलेगा क्या, हामुन लेक यहाँ पर मिलेगी। तो एक चीज़, अब आपको दो चीज़ यहाँ पर क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि UPSC ने इस बार 2023 का अगर आप पेपर उठाएंगे, 2023 का अगर आप पेपर उठाएंगे तो लोकेशंस पर काफ़ी क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो लोकेशन है और उससे जुड़ी हुई कोई इंपॉर्टेंट लेक है, नदी है, वो हमें पता होनी चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट इंडिया के नेबरहुड में ये कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। Afghanistan की बॉर्डर इंडिया से लगती है, तो हमारा डायरेक्ट नेबर है Afghanistan, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि Afghanistan का अगर कॉन्फ्लिक्ट किसी से चल रहा है तो हमें उस पर पता होना चाहिए। और क्यों इंडिया का यहाँ पर डायरेक्ट इंटरेस्ट है, ये भी अभी आपको वीडियो में पता चलेगा, ठीक है। तो यहां पर आप देखेंगे इस रीजन में यहां पर आकर नदी गिरती है हामुन लेक में। तो एक हामुन लेक को याद रखेंगे कि भाई हामुन लेक कहां पर है, हामुन लेक Iran में मिलेगी। उसके अलावा हेलमंड जो रिवर है वो कहां पर है, वो Afghanistan में है। Afghanistan से ओरिजिन होती है, Iran में जाती है और Afghanistan की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। साथ ही में हामुन लेक जो है वो फ्रेश वाटर लेक है, कहां पर, Iran की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर, तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, कल को स्टेटमेंट बना के एग्जाम में पूछ सकता है, तो छोटे छोटे फैक्ट्स हैं, इनको याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये मैप की मदद से हमने समझ लिया। अब यहां पर डिस्प्यूट क्या है, डिस्प्यूट आखिर ये है कि 1973 में दोनों देशों के बीच में, ठीक है, 1973 में दोनों ही देशों के बीच में एक ट्रीटी हुई थी। इस ये जो नदी का पानी है इसके शेयरिंग को लेकर, इसके किस तरह से बंटवारा होगा, कैसे इसको यूज करेंगे, इसको लेकर यहां पर ट्रीटी हुई थी। लेकिन समस्या ये है कि ये ट्रीटी अभी तक ना तो रेटिफाई की गई है और ना ही इसका इंप्लीमेंटेशन हुआ है। रेटिफाई मतलब दोनों ही देशों ने ऑफिशियली उसको स्वीकृति नहीं दी है, ऑफिशियली उसको रेटिफाई नहीं किया है, अपनाया नहीं है, और इंप्लीमेंट भी जाहिर सी बात है फिर इंप्लीमेंट भी नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो रेटिफाइड नहीं हो पाई है और इंप्लीमेंट ये ट्रीटी नहीं हो पाई है। और इसके बाद यहां पर, यहां पर Iran जो है तब से Afghanistan के ऊपर ये आरोप लगाता रहता है कि Afghanistan जो है इस ट्रीटी में जितना पानी का विभाजन हुआ है उससे कम पानी Iran को देता है और ज्यादा पानी अपने पास रखता है। यानी कि कुल मिला के यहां पर Afghanistan जो है ट्रीटी का वायलेशन कर रहा है, इस समझौते को Afghanistan ऑब्जर्व नहीं कर रहा है और Iran जो है उसको नुकसान हो रहा है पानी का यहाँ पर, ठीक है। और जो यहाँ पे Iran के जो डिप्लोमेट है, Iran के जो राजदूत हैं Afghanistan में, वो कहते हैं कि पिछले साल की अगर बात करें तो Iran को सिर्फ चार परसेंट वाटर मिला है जितना Iran जिस जितने पानी का Iran हकदार है, ठीक है। तो चार परसेंट वाटर बहुत ही कम है इस नदी का, अगर ये बात सही है जो आरोप लगा है Afghanistan के ऊपर Iran के डिप्लोमेट ने, ठीक है। और इसके अलावा भाई Afghanistan कहता है कि ये सारी जितने भी बातें हैं ये बेबुनियाद हैं, क्योंकि जो पानी कम जा रहा है Iran की तरफ, Iran की तरफ जो पानी कम जा रहा है, Afghanistan कहता है कि ये हमारे, हमने पानी को कंट्रोल नहीं किया, बल्कि ये क्लाइमेटिक फैक्टर की वजह से पानी कम होता गया, पानी कम हो, हो चुका है, बारिश कम होने वजह से, सूखा होने की वजह से पानी अपने आप ही क्लाइमेटिक फैक्टर्स की वजह से कम हुआ है और इस वजह से Iran को कम पानी मिल रहा है, ठीक है। यानी कि Afghanistan सीधे सीधे रिजेक्ट कर रहा है Iran के एक्यूजेशंस, जो भी आरोप हैं, ठीक है। और साथ ही में अगर यहाँ पर बात करें तो Iran का जो मेन कंसर्न है वो यहाँ पर इस चीज़ को लेकर है कि Afghanistan के जो डैम बनाने की कंस्ट्रक्शन, जो डैम बनाने हैं Afghanistan को, इन नदियों के ऊपर जो बना रहा है, इसके ऊपर यहाँ पर मेजर कंसर्न्स है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें Iran और Afghanistan के रिलेशन की, Iran और Afghanistan के रिलेशन की बात करें तो दोनों ही देशों के बढ़िया से संबंध चल रहे थे। क्यों? क्योंकि आपको याद होगा 2021 में अगस्त तक अमेरिका जो है Afghanistan में था, उसके बाद अमेरिका ने Afghanistan को छोड़ा 2021 के अंदर और उसके बाद से अफगा-, Taliban का वहां पर Afghanistan में शासन है। लेकिन आप जानते हैं Iran जो है वो भी एंटी अमेरिकन, मतलब आ, जो अमेरिका और Iran है उन दोनों में भी कॉन्फ्लिक्ट है। साथ ही में Afghanistan का जो Taliban है वो भी एंटी था अमेरिका के। तो दोनों ही देशों में यहाँ पर दोनों ही Iran में और Taliban में अच्छी यहाँ पर पट रही थी, अच्छी बन रही थी, तो इसीलिए दोनों ही यहाँ पर अच्छे संबंध स्थापित किए हुए थे, दोनों में बढ़िया रिलेशन कायम थे। कब तक? जब तक अमेरिका Afghanistan में था। अमेरिका के बाद जाने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर लगातार तनातनी का माहौल है, पानी, स्पेशली पानी को लेकर, वाटर डिस्प्यूट को लेकर Iran और Taliban के बीच में, ठीक है। और अगर बात करें ऑफिशियल रिकग्निशन की, तो Iran जो है Taliban सरकार को ऑफिशियली रिकग्नाइज नहीं करता है, ऑफिशियली मान्यता नहीं दी है, लेकिन फिर भी वो जो डील करता है Taliban से ही डील करता है, वहां के लीडर से ही डील करता है, ताकि एक आ, किसी तरह से रिलेशन जो है वो नेविगेट होते रहे, ठीक है। अब यहाँ पर अगर बात करें जो ये कंडीशन बनी हुई है दोनों ही देशों के बीच में, जो रिलेशन इस समय चल रहा है वाटर डिस्प्यूट को लेकर, जो तनातनी का माहौल है, इसमें यह कहा जा रहा है कि दोनों ही देश जो हैं कोई भी लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन अभी भी नहीं निकाल रहे हैं, दोनों देश अभी भी शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन के पीछे ही भाग रहे हैं। और दोस्तों आप जानते हैं वाटर शेयरिंग कितना इंपॉर्टेंट मसला है दो देशों के बीच में। आने वाले समय में भी बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दे आपको देखने को मिलेंगे। जैसे अगर इंडिया चाइना की बात करें तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए इंडिया और चाइना के बीच में मेनली किस रिवर को लेकर वाटर डिस्प्यूट रहता है, ठीक है। और आप जानते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में भी इंडस वाटर को लेकर डिस्प्यूट रहता है, ठीक है। हालांकि इंडस वाटर ट्रिटी ने काफी कुछ क्लियर किया हुआ है और इंडिया उसी के हिसाब से चीजें चलाता है, लेकिन फिर भी दोनों के देशों के बीच में आप देखेंगे वाटर डिस्प्यूट बना रहता है। सेम कंडीशन आपको आने वाले समय में जैसे क्लाइमेटिक फैक्टर्स, जैसे क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट्स दिखेंगे, सेम आपको इश्यूज कई कंट्रीज के साथ होते हुए नजर आएंगे, ठीक है। तो यहां पर अगर बात करें अभी भी शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन ही ढूंढा जा रहा है। शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन क्या भाई, Afghanistan को इसलिए चिंता है वाटर को लेकर अपने रिवर की, क्यों? क्योंकि Afghanistan वहां पर खेती को बढ़ावा देना चाहता है। आप जानते हैं कि फूड शॉर्टेज Afghanistan में हम सबने ही देखी है। साथ ही में यहां पर Iran जो है, Iran क्या कर रहा है, Iran के किस रीजन में आप देखेंगे, Iran के जिस रीजन में ये लेक है और ये जो नदी आती है, ये जो रीजन है, ये जो रीजन है, ये जो रीजन है Iran का, इसे कहते हैं सिस्तान बलूचिस्तान, इसे कहते हैं सिस्तान बलूचिस्तान। ये जो रीजन है, जैसे पाकिस्तान का बलूचिस्तान आप जानते हैं, वो एक थोड़ा सूखा प्रदेश है, वहां पर डेवलपमेंट भी नहीं है और यहां पर लोगों का एक्सप्लॉइटेशन बहुत ज्यादा होता है। पाकिस्तान का ये जो बलूचिस्तान रीजन है, ये सेम बलूचिस्तान रीजन Iran में भी शेयर होता है। तो बलूचिस्तान रीजन कुछ पाकिस्तान में पड़ता है और कुछ Iran में पड़ता है। तो ये ज्योग्राफिकल रीजन जो है बलूचिस्तान, कुछ पाकिस्तान और कुछ Iran में। तो Iran का जो बलूचिस्तान है इसको कहते हैं सिस्तान बलूचिस्तान। यहां पर डेवलपमेंट कम है, पानी की कमी ऑलरेडी बहुत भारी मात्रा में है। तो इस वजह से क्या होता है, लोग यहां से पलायन करके जाते हैं, लोग यहां से जगह छोड़कर दूसरी जगहों पर जाते हैं क्योंकि पानी की कमी है, डेवलपमेंट नहीं है। तो जब ऐसे हालात हम देखते हैं तो यहाँ पर ऑलरेडी प्रोटेस्ट काफ़ी ज़्यादा चलते रहते हैं। और पिछले साल में एक 21 साल के एक लड़के की, एक 21 साल के व्यक्ति की जो प्रोटेस्ट कर रहे थे उनकी हत्या कर दी गई थी, उनकी मृत्यु हो गई थी। तो उसके बाद प्रोटेस्ट और तेज हो गए Iran के इस रीजन में, और Iran इन प्रोटेस्ट को शांत करने के लिए ऐसे कदम अपना रहा है कि यहाँ पर अब मुद्दा जो है वाटर डिस्प्यूट पर और ज़्यादा Iran अब फोकस इसलिए कर रहा है क्योंकि वो जो प्रोटेस्ट है उनको शांत करना चाहता है अपने सिस्तान बलूचिस्तान रीजन में। तो एक तरह से दोनों, ये कहा जा रहा है कि दोनों ही देश अपने इंटरनल मैटर्स के लिए इस सॉल्यूशन, इस, इस इशू का सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं, ना कि इस इशू को सॉल्व लॉन्ग टर्म इसको सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो यहां पर हम देखते हैं कि दोनों ही देश इंटरनल अपने मैटर्स के लिए शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन अभी भी तलाश रहे हैं, ठीक है। ये सिस्तान बलूचिस्तान रीजन है Iran का, जिसकी अभी हमने बात करी, जिसको मैप में हमने देखा। अब ये जैसे हमने देखा कि यहाँ पर ऑलरेडी कई सारे लोग अपने घर छोड़ के, इस रीजन को छोड़ के जा चुके हैं। लगभग 25 से 30 परसेंट लोग ऑलरेडी पलायन कर चुके हैं और ये Iran का second largest import second largest province है, यानी कि एक बहुत बड़ा प्रोविंस है Iran का। इंडिया के लिए इसकी क्या इंपॉर्टेंस है? अभी हमने वीडियो में बात करी थी कि इंडिया के लिए डायरेक्टली यहाँ पर आप इंडिया का इंटरेस्ट देखेंगे, कैसे इंडिया का डायरेक्ट इंटरेस्ट है। आप जानते हैं इंडिया चाबहार पोर्ट बना रहा है Iran के अंदर, तो Iran का चाबहार पोर्ट भी आपको कहां मिलेगा? आप देखिए ये रहा चाबहार, चाबहार जगह, ठीक है। चाबहार पोर्ट भी आपको यहां पर सिस्तान बलूचिस्तान में मिलेगा। साथ ही में इंडिया जो है एक रेल लाइन कंस्ट्रक्ट कर रहा था, लेकिन अब उसको Iran कंस्ट्रक्ट कर रहा है, क्योंकि इंडिया पहले उसको इंडिया पहले वो रेल लाइन इंडिया को कंस्ट्रक्ट करनी थी, Afghanistan तक जाती है वो रेल लाइन, यहाँ से चाबहार से Afghanistan के Kabul तक जाने वाली रेल लाइन है, ठीक है। उसको इंडिया कंस्ट्रक्ट कर रहा था, लेकिन पिछले साल से अब अफगा Iran उसको कंस्ट्रक्ट कर रहा है। तो वो रेल लाइन भी यहाँ से होती हुई जाती है चाबहार से, फिर जाती है जाहिदान में, ठीक है, चाहे चाबहार से जाहिदान में, और फिर यहाँ से ये रेल लाइन जाती है Afghanistan में, ठीक है। तो इंडिया के डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आपको चाबहार में और इस रेल लाइन में देखने को मिलेगी। तो बिल्कुल इंडिया के लिए, हमारे लिए पूरी तरह से ये एक मैटर है, क्योंकि जिस रीजन में इंडिया की इन्वेस्टमेंट है उसी रीजन में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर अब आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करना होगा जो कि हमने बात की कि Afghanistan में जब वो लाइन, रेल लाइन एंटर करती है, जब Afghanistan में वो रेल लाइन एंटर करती है तो यहाँ पर बताएंगे कि कौन सी ऐसी जगह है इस चाबहार Afghanistan रेल लाइन की, कौन सी ऐसी जगह है जो कि इस ऑप्शन में आपको नहीं मिलेगी। यानी कि चाबहार रेल लाइन पे पड़ने वाली प्लेसेस जो है उनमें से कौन सी जगह नहीं है, उसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपको देखने को मिलेगा, हमने कहाँ से, चाबहार से जरांज, जरांज कहाँ है, Iran के अंदर ही है, ठीक है। और आपको फिर मिलेगा सॉरी जाहिदान, जाहिदान कहाँ पर है, जाहिदान Iran के अंदर ही है। उसके बाद जाती है जरांज, जरांज कहाँ पर है, Afghanistan में। और डेलाराम जाती है, बिल्कुल जाती है। Kabul जाती है, बिल्कुल जाती है। कुंदुज जो है ये लाइन नहीं जाती है, ठीक है। तो सही जवाब है कुंदुज। कुंदुज से ये लाइन होकर नहीं गुजरती है। मैप में देखेंगे तो ज़्यादा समझ आएगा। ये रेल लाइन है चाबहार से होती हुई चलती है, पहले जाएगी जाहिदान, जाहिदान के बाद जाएगी जरांज, ठीक है, जरांज के बाद जाएगी डेलाराम, ठीक है, और डेलाराम के बाद जाएगी कंधार और फिर Kabul. कुंदुज आपको नॉर्दर्न Afghanistan में यहाँ पर प्रोविंस पड़ता है, तो इस लाइन का कुंदुज से कोई लेना देना नहीं है। कई बार पेपर में ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है और इंडिया की परमानेंट ये इन्वेस्टमेंट है, तो इसीलिए इस चीज़ को बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे कि भाई एक साल पुराना करंट अफेयर था या दो साल पुराना करंट अफेयर था। ये इंडिया की परमानेंट इंटरेस्ट है, ये कभी भी आपसे चार साल बाद भी एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।